बच्चों, कैसे हो आप सब? सब ठीक? तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। बच्चों, तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जल्दी पहले सब्सक्राइब करो और फिर हम आज की कहानी शुरू करेंगे। अगर तुम सब्सक्राइब नहीं करते हो तो मैं तुम्हारे लिए और नैतिक कहानियाँ कैसे बना सकती हूँ, इसलिए अभी कर दो। क्लिक क्लिक क्लिक। अच्छा चलो आज की कहानी शुरू कर। अकेले तारे। बहुत सालों से रात का समय अविरल रहता है और तारों का समृद्धि से भरा हुआ आसमान देखता है। लेकिन एक तारा था जो हमेशा अपने आत्मा में एक अजीब सा अकेलापन महसूस करता था। उसे लगता था कि वह अपने बीते समय के कारण दूसरों से अलग हो गया है, इसलिए उसने अपने कमरे को छोड़कर और आसमानी यात्रा करने का निर्णय किया। वह तारा अपनी यात्रा करते हुए देखता रहता था कि कैसे अजूबे ग्रहों और तारों ने एक दूसरे के साथ मिलकर अपने कार्यों को पूरा किया, लेकिन उसका अकेलापन उसे कभी भी छोड़ने का नाम नहीं लेता था। उसने देखा कि दूसरे तारे उससे मिलना चाहते थे, परंतु वह हमेशा अपनी आत्मा के अंदर ही बंदा हुआ रहता था। एक दिन एक छोटा सा तारा उसके पास आया और कहा, तुम क्यों इतने अकेले हो? हम सब मिलकर एक सुंदर आसमान बना सकते हैं। लेकिन हमारा अकेला तारा उसे नकारात्मक दृष्टिकोण से देखता रहा और कहता है, मैं अपने लिए ही काफ़ी हूँ, मुझे किसी की आवश्यकता नहीं है। छोटे तारे ने हृदय से कहा, तुम गलत हो। अगर हम सभी मिलकर मिलते हैं तो हम एक साथ रहकर अधिक सुंदर बना सकते हैं। इस पर भी अकेला तारा ने उसे नकारात्मक दृष्टिकोण से देखा और अपने स्वार्थ में खोया हुआ रहा। फिर एक दिन आसमान में एक बड़ा सा तारा तमाम तारों को बुलाता है और कहता है, हे सभी, हमें मिलकर एक सुंदर आसमान बनाना चाहिए। इस बार अकेला तारा ने अपने अकेलापन को छोड़कर उस सुंदर समृद्धि में योगदान देने का निर्णय किया। जब सभी तारे मिलकर एक साथ रहने लगे तो आसमान भी उनके साथ हर रंग, हर ध्वनि और हर चमक के साथ रौंगत में रंग ना लिया। अब तारे अपने सजग और साझा आत्मा के साथ सुखद जीवन बिता रहे थे और अकेला तारा ने अपनी जीवन की सच्ची महत्ता समझी। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि अपने आत्मा को साझा करना ही असली सुख का स्रोत है। जब हम मिलकर काम करते हैं और अपने संबंधों को महत्वपूर्णता देते हैं तो हमें अपने जीवन को सुखी और समृद्धि भरा महसूस होता है। छालो यार, मस्ती करके शेयर करो और सब्सक्राइब हो जाओ। ऐसे ही अपडेट्स के चक्कर में पड़ते रहो, धमाल मचाते रहो।